Hello guys, welcome back to your own channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूं Mi Band 3 की और साथ ही साथ इसके सारे फीचर्स को हम लोग डिटेल में देखेंगे और ये भी मैं बताने वाला हूं वीडियो में कि कैसे आप इसे अपने मोबाइल डिवाइस से कनेक्ट कर सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यहाँ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में इस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर दें ताकि आने वाली वीडियोज़ की अपडेट्स आपको मिलती रहे। So let's start video. तो दोस्तों ये मैंने प्रोडक्ट जो ऑर्डर किया है Mi Band 3, वो अमेजन से ऑर्डर किया है और पैकेज डिलीवर हो चुका है। तो चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। पैकेज ओपन करने के बाद आपको एक Mi Band 3 का इस तरह का पैकेट मिलेगा और इस पर ज़्यादा कुछ खास तो लिखा नहीं है दोस्तों। इस साइड में Mi Band 3 लिखा है और साइड में कुछ डिटेल्स दी है, पीछे में बॉक्स के कंटेंट दिया हुआ है यहाँ पे। तो चलिए मैं इसे पहले ओपन करके दिखा देता हूँ आपको कि बॉक्स के कंटेंट क्या क्या है। ये ऊपर से खुलेगा यहाँ से और ये हो गया। तो बॉक्स के कंटेंट की बात यहाँ पे करें तो दोस्तों सबसे पहला जो है वो है हम लोगों का इस साइड में एक छोटे से पैकेज में रखा हुआ है Mi Band 3 और सबसे पहले निकाल लेते हैं हम लोग। तो ये जो Mi Band 3 है दोस्तों, ये आता है आपका OLED touch screen के साथ जो कि 0.78 इंच का है और इसके डिस्प्ले का जो रिजोल्यूशन है दोस्तों वो 128 × 80 पिक्सल्स है और इसमें बैकलाइट भी प्रेजेंट है। बात करें बॉक्स के अदर कंटेंट की तो यहाँ पे आपको यूजर गाइड्स मिल जाएगा एक, जिसे मैं साइड में रख देता हूँ। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे Mi Band को चार्ज करने के लिए यहाँ पे चार्जिंग अडेप्टर मिल जाएगा। तो ये बस चार्जिंग केबल है दोस्तों, जिसमें कि आप Mi Band को प्लेस करके आप चार्ज कर सकते हो। अडेप्टर आपको लगाना पड़ेगा, आप अडेप्टर में भी लगाकर यूज कर सकते हो या फिर अपने लैपटॉप से भी चार्ज कर सकते हो, बट लैपटॉप से थोड़ा स्लो चार्ज होगा। तो बॉक्स के साथ बस आपको इतना ही कंटेंट मिलेगा। तो आते हैं Mi Band पे और जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे जो Mi Band का ये स्ट्रैप जो है ये काफ़ी स्मूथ स्किन वाला बैंड है और ये काफ़ी अच्छे क्वालिटी का है। ये काफ़ी सॉफ्ट स्किन है और यहाँ पे इतने सारे ग्रुप्स भी बने हुए हैं जिससे कि आसानी से ये हर तरह के हैंड साइज में एडजस्टेबल है। और यहाँ पे नीचे के साइड में दोस्तों यहाँ पे सेंसर लगा है जो कि हार्ट रेट और बहुत सारे एक्टिविटी को ट्रैक करता है। और ये जो Mi Band fitness tracker है दोस्तों, इसे निकालने का तरीका ये है कि इसे आप नीचे की तरफ से इस तरीके से करके आप निकाल सकते हो बैंड से, ठीक है। और जो इसका स्ट्रैप है दोस्तों वो भी मार्केट में इंडिविजुअली अवेलेबल है, तो आप परचेज कर सकते हो। और ये जो दोस्तों डिवाइस है वो एंड्रॉयड वर्जन 5 और उसके अबव सारे वर्जन पे सपोर्ट करता है और iOS के सारे वर्जन को भी सपोर्ट करता है।
और इसे चार्ज करने के लिए यहाँ पे नीचे में साइड की तरफ पिन दिया है, तो इस तरीके से आप एडाप्टर में इसे एडजस्ट करके प्लग इन करके चार्ज कर सकते हैं। और ये फुल चार्ज होने के बाद अप्रॉक्स 20 डेज इसका बैटरी बैकअप है दोस्तों। और इस डिवाइस में जो ब्लूटूथ वर्जन है वो 4.2 आता है ब्लूटूथ का। और इसे आप वापस से बैंड में पीछे की तरफ से इस तरीके से इंसर्ट कर सकते हैं। और ये जब फर्स्ट टाइम मुझे डिलीवर हुआ है तो ये कम्प्लीटली डिस्चार्ज है, तो पहले मुझे इसे चार्ज में लगाना पड़ेगा क्योंकि ये कुछ शो नहीं कर रहा है, तो ये कम्प्लीटली डिस्चार्ज है इसका मतलब। तो पहले मैं इसे चार्ज में लगा देता हूँ, वीडियो को पॉज कर रहा हूँ। तो अब थोड़ा बहुत मैंने चार्ज कर लिया है डिवाइस को दोस्तों। तो यहाँ पे सबसे पहले जो ऑप्शन आ रहा है वो आ रहा है कि pair your device, pair device with your phone. तो सबसे पहला तो इसे फ़ोन से कनेक्ट करना होगा इसे यूज करने के लिए। तो यहाँ पे मैं MI का फ़ोन नहीं, यहाँ पे मैं Realme 3 Pro use कर रहा हूँ, तो इसे मैं आपको Realme 3 Pro से कनेक्ट करके दिखाऊंगा। तो उसके लिए दोस्तों आपके डिवाइस में MI Fit ये एप्लीकेशन होना चाहिए जो कि प्ले स्टोर पे इजीली अवेलेबल है। आप वहाँ से इसे डाउनलोड करके इंस्टॉल कर ले। और इंस्टॉल करने के बाद जब आप ओपन करोगे इस ऐप को तो यहाँ पे आपको साइन इन और साइन अप का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे ही आप साइन इन पे क्लिक करोगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। MI से, गूगल से, फेसबुक, व्हाट्सएप से आप लॉगिन कर सकते हो किसी भी एक से। तो मैं यहाँ पे गूगल से लॉगिन कर देता हूँ, ठीक है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे कुछ बहुत ही सिंपल सा सेटअप आएगा दोस्तों, लैंग्वेज और कंट्री सेलेक्ट करने का, तो वो सब आप खुद से सेटअप कर लीजिएगा। यहाँ पे कुछ पर्सनल डिटेल देना होता है और फिर गोल सेट करना होता है कि लाइक आप कितने स्टेप डेली वॉक करना चाहते हो, और फिर आपको कुछ परमिशन ग्रांट करने होंगे और इस तरीके से आपका ये इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे नीचे में एक ऑप्शन आ रहा है no pair device, tap to pair, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे नेक्स्ट स्क्रीन पे आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है बैंड, और बैंड पे सेलेक्ट करते ही आपको यहाँ पे परमिशन ग्रांट करना है और यहाँ पे आपको ब्लूटूथ ऑन करना होगा, ये आपसे परमिशन ग्रांट करेगा, लोकेशन का परमिशन ग्रांट करना होगा, ठीक है। तो ब्लूटूथ ऑन हो गया और ये भी MI band को सर्च कर रहा है। तो MI band को आपको अपने डिवाइस के पास रखना है, खुद ब खुद डिटेक्ट हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे पेयरिंग भी हो गया दोनों में। और अब हम लोग का जो डिवाइस है वो पूरी तरीके से इसे डिटेक्ट कर लिया है, ठीक है। तो अब बैंड के कुछ सेटिंग्स यहाँ पे रीस्टोर हो रहे हैं और अब इसके बाद बैंड पूरी तरह से मोबाइल के साथ सिंक हो जाएगा और ये रेडी टू यूज है। यहाँ पे आपको ये गाइड दिया जा रहा है कि किस तरीके से इसे यूज करना है। तो फिलहाल मैं इसे क्लोज कर देता हूँ और बैंड के फीचर्स आपको बता देता हूँ। यहाँ पे ये ज़्यादा चार्ज नहीं है, तो पहले बैंड पे आते हैं। इस ऐप के फीचर्स भी मैं बता दूंगा, इससे आप क्या क्या कर सकते हैं। तो यहाँ जो बैंड है दोस्तों वो ज़्यादा चार्ज नहीं है, 9% ही चार्ज है। तो इस बैंड में आपको यहाँ पे स्टेप ट्रैकर मिल जाता है और स्टेप ट्रैकिंग के साथ साथ यहाँ पे स्लीप ट्रैकिंग और एनालिसिस भी कर सकते हैं यहाँ पे, और हार्ट रेट चेक कर सकते हैं। यहाँ पे 3 डेज़ का वेदर कंडीशन दिखाता है, वेदर फोरकास्टिंग, एक्सरसाइज, ट्रेडमिल, सबका टाइमिंग आप कैलकुलेट कर सकते हो। मोबाइल पे जो भी नोटिफिकेशन आएगा वो यहाँ पे आपको MI band पे रिसीव होगा। आपको सेट करना होगा कि किस ऐप का आप नोटिफिकेशन यहाँ पे चाहते हो। और इसमें आपको स्टॉप वॉच, टाइमर, इन सारे का भी फीचर है। यहाँ पे आप कैलोरी कितना बर्न किए ये भी आपको शो करेगा, कितना डिस्टेंस आपने ट्रैवल किया, और साथ में आप इससे अपने फ़ोन को फाइंड भी कर सकते हो और फ़ोन अनलॉक भी कर सकते हो। यहाँ पे नीचे में ये जो हार्ट रेट है वो सेंसर से डिटेक्ट करता है, ठीक है। और यहाँ पे बहुत सारे एक्टिविटी ट्रैकिंग का भी इसमें सेंसर है दोस्तों, रनिंग, वॉकिंग और साइकिलिंग ये सब भी आता है। स्क्रीन ऑप्शन से आप ये चेंज कर सकते हो कि आपका टाइम जो है वो किस स्टाइल में यहाँ पे शो करेगा इस तरीके से। और यहाँ पे जो फाइंड my device का जो ऑप्शन है दोस्तों, इससे आप अपने डिवाइस को फाइंड आउट कर सकते हो। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपका डिवाइस रिंग करेगा अगर आपका डिवाइस कनेक्टेड रहेगा तो। और फीचर इसमें ये है दोस्तों कि इसमें अलार्म भी है। आप अगर फ़ोन में अलार्म सेट करते हो तो ये वाइब्रेट करना शुरू कर देगा अगर आप इसे पहन कर रखोगे तो। जब फर्स्ट टाइम आप इसे बाई करोगे तो आपका ये जो फर्मवेयर है वो अपडेट होगा, क्योंकि इसमें आउटडेटेड वर्जन होता है। जस्ट लाइक मोबाइल में भी अगर आप खरीदते हो तो उसका सॉफ्टवेयर आपको अपडेट करना पड़ता है। तो ये ऑटोमेटिक जैसे ही फ़ोन से कनेक्ट होगा, बस नेट ऑन होना चाहिए और इसका फर्मवेयर जो है वो ऑटोमेटिक अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसमें आपको हार्डली 2 से 3 मिनट लगेंगे दोस्तों इसका फर्मवेयर अपडेट होने में, और उसके बाद कनेक्टिंग लिखे रहा है और फिर अब अपडेटिंग रिसोर्स हो रहा है। तो इसमें ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। मैंने वीडियो को थोड़ा सा यहाँ पे फास्ट कर दिया है क्योंकि 2-3 मिनट काफ़ी लंबा समय हो जाता, इसलिए मैंने 2-3 मिनट को फास्ट कर दिया है ताकि ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। तो अब ये पूरी तरह से Mi band update हो चुका है और कनेक्ट भी है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने चार्ज में लगा दिया था, चार्ज भी हो गया है। तो अब आप इस ऐप के सेटिंग में जाकर आप यहाँ पे अलार्म सेट कर सकते हो। Mi band से आप फ़ोन के लॉक को भी ओपन कर सकते हो जब भी ये क्लोज होगा फ़ोन के। और यहाँ पे बहुत सारे ऐप के आप नोटिफिकेशन भी इस पे देख सकते हो। तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा किस किस ऐप के आप नोटिफिकेशन इसमें देखना चाहते हो। Mi Fit में दोस्तों आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे जो कि आपको ऐप में इनेबल करना होगा, लाइक आइडल अलर्ट वगैरह। अगर आप 1 घंटे से ज़्यादा देर तक सिर्फ बैठे रहते हो तो अभी आपको अलर्ट आएगा। और जितने भी गोल नोटिफिकेशन है या DND option है या app alert, alarm, event reminder, incoming call या अनलॉक स्क्रीन का सारे का ऑप्शन आपको ऐप में यहाँ पे मिल जाएगा। और यहाँ से आपको सारे फीचर्स इनेबल करने होंगे, ये सारे ऑप्शन, तभी जाकर आपको नोटिफिकेशन Mi band पे मिलेगा इन सारी चीज़ों से रिलेटेड। और ये बैंड वाटर रेसिस्टेंस भी है दोस्तों 50 मीटर तक। इसके साथ साथ ऐप में फाइंड बैंड ऑप्शन को यूज करके आप अपना बैंड फाइंड आउट कर सकते हैं। फाइंड बैंड पे क्लिक करोगे तो आपका बैंड जो है वो वाइब्रेट करेगा और बैंड से भी आप अपने डिवाइस को फाइंड आउट कर सकते हो। यहाँ पे जो ऑप्शन आता है फाइंड डिवाइस का, उस पर अगर आप क्लिक करोगे तो आपका डिवाइस रिंग करेगा। फिलहाल मैंने वाइब्रेशन में कर रखा है, इस वजह से ये सिर्फ वाइब्रेट कर रहा है, ठीक है, इस तरीके से। बट अगर आप रिंग में रखोगे तो ये रिंग भी करेगा आपका डिवाइस। और भी यहाँ पे आपको ऐप में बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, लाइक बैंड लोकेशन, तो यहाँ पे लेफ्ट रिस्ट में आप पहनते हो या राइट रिस्ट में, एक्टिविटी हार्ट रेट शेयरिंग करने का, डिस्कवरेबल ऑप्शन को इनेबल करने का, Heart rate detection, night mode, ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे ऐप में मिल जाएंगे। आप अपने अकॉर्डिंग इन सबको इनेबल कर सकते हो। और यहाँ पे आपको ऊपर में बैटरी का स्टेटस भी शो करेगा, आपका MI band कितना परसेंट चार्ज है, और आप MI band में भी देख सकते हो कि आपका बैटरी कितने परसेंट चार्ज है यहाँ पे। और फर्मवेयर अपडेट होने के बाद दोस्तों थोड़ा सा फीचर इसका इंक्रीज कर जाएगा, लाइक ट्रेडमिल और एक्सरसाइज यहाँ पे एक और दो ऑप्शन ज़्यादा आने लग रहे हैं इस MI band में। और यहाँ पे इसे आप फैक्ट्री रीसेट भी कर सकते हो। जब भी आप एक डिवाइस से कनेक्टेड हो, अगर आप दूसरे डिवाइस से कनेक्ट करना चाहते हो तो आपको MI band के सेटिंग में जाकर इसे फैक्ट्री रीसेट करना होगा, ठीक है, तभी आप दूसरे डिवाइस से कनेक्ट कर पाओगे। और अगर ओवरऑल बैंड के वेट की बात करें दोस्तों तो ये आपको अप्रॉक्स 20 ग्राम है, यहाँ पे 20 ग्राम का है। और ओवरऑल ये प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है दोस्तों और वर्थ टू बाई है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और हाँ, अगर आप एक न्यू व्यूअर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।